इलहाबद हाई कोट में आयकार विभाग पर 50 लाग का जुर्माना लगाया है। हाई कोट में अपने फैंसले में आयकार विभाग कानपूर और नेशनल फैंसलेस एसेस्मेंट सेंटर नई दिल्ली की कारिप्राली पर टिप परिखी। का कि ये ने सर्गिक नियाई के खिलाफ है। आयकार विभाग को जुर्माने की राशी तीर सफता हमें पिधार मंद्री राहत कोष्ट में जमा करने का आदेश दिया है। ये फैस्दा जस्टिस एस्पी के सरवानी और जस्टिस जयन्त बनर जी की डबल बेंच ने एसार कोड स्टोरेज की याचिका पर दिया है। मामले की सुनाई करती हुए पोड ने का की न्याय व्यवस्ता में अदिकारियों को देश के नागरी को पोपरेशान करने की मनमानी की छूट नहीं देती है। ना ही विधिक या राजनितिक सिस्टम राज्य को कानून से उपर काम करने की इजाज़त देती है। जो रकम आवेदक ने बैंक और बढ़ोदा में जमाही नहीं की उसके एवद में इंकम टैक्स की नोटिस थमाने पर कोर्ट में नाराज़गी जाहिती। आवेदक ने सुनोटिस पर आयकर विभाग से आपत्ति दर्ज कराई थी। बावजूद इसके उसका कोई संग्यान नहीं दिया। आयकर विभाग ने आवेदन को बिना सुन्वाई के निरस्त कर दिये। इलहबाद हाई कोर्ट में इसे चक्तियों का दूप लोग माना है। जूरो रिपोर्ट आयते हैं।